नमस्कार, आप देख रहे हैं स्पेशल रिपोर्ट न्यूज रूम से आपके साथ मैं हूं anjana om kashyap. arvind kejriwal के शपथ ग्रहण का काउंटडाउन शुरू हो गया है। सोलह फरवरी रविवार का दिन सुबह दस बजे arvind kejriwal ramlila maidan में शपथ लेंगे। रखा भी इसीलिए गया है रविवार को ताकि छुट्टी का दिन हो, ज्यादा से ज्यादा लोग पहुंचे। और फिर उन्होंने एक भावुक अपील भी अपने समर्थकों से की है कि भारी तादाद में रामलीला मैदान पहुंचे।
मैं arvind kejriwal ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा।
arvind kejriwal वही है और रामलीला मैदान भी वही है, बस कुछ साल बदले हैं। अट्ठाईस दिसंबर दो हज़ार तेरह को arvind kejriwal ने पहली बार दिल्ली के मुख्यमंत्री पद की शपथ ली थी। चौदह फरवरी दो हज़ार पंद्रह को kejriwal ने दूसरी बार मुख्यमंत्री पद की शपथ ली थी।
जबकि मुख्यमंत्री के रूप में मैं arvind kejriwal
ईश्वर की शपथ लेता हूं
ईश्वर की शपथ लेता हूं
कि मैं विधि द्वारा स्थापित
कि मैं विधि द्वारा स्थापित
भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा।
भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा।
और आज से तीन दिन बाद सोलह फरवरी को arvind kejriwal तीसरी बार मुख्यमंत्री पद की शपथ लेने अपनी कर्मभूमि रामलीला मैदान पहुंच रहे हैं। Kejriwal ने इस आयोजन में पहुंचने के लिए दिल्ली वालों से बहुत भावुक अपील की है। Kejriwal ने खुद को दिल्ली का बेटा बताते हुए दिल्ली के लोगों से शपथ ग्रहण में आने की अपील करते हुए अपना ऑडियो मैसेज जारी किया है।
आपका बेटा तीसरी बार दिल्ली के सीएम की शपथ लेने जा रहा है। इतवार को अपने बेटे को आशीर्वाद देने रामलीला मैदान जरूर आना। दस बजे तक पहुंच जाना और हाँ, घर के सब लोगों को लेके आना। शुक्रिया। दिल्ली वालों, गजब कर दिया आप लोगों ने। I love you.
सोलह फरवरी को रविवार का दिन है, यानी दिल्ली वालों की छुट्टी का दिन। ऐसे में आम आदमी पार्टी शपथ ग्रहण समारोह को मेगा इवेंट बनाने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ना चाहती।
शपथ ग्रहण समारोह में पिछली बार की तरह ही हम कर रहे हैं। पिछली बार जनता के साथ किया था, इस बार भी दिल्ली की जनता ने जो इतनी बड़ी जीत हासिल की है और इतनी बड़ी हुकूमत को हराया है, तो दिल्ली की जनता को प्राथमिकता हम दे रहे हैं, उनके साथ मिलकर शपथ लें।
खास क्या रहने वाला है शपथ ग्रहण समारोह?
शपथ ग्रहण समारोह में सबसे बड़ा खास यही है कि एक सरकार जो है आगे अगले काम का जो हमने गारंटी किया है दिल्ली के लिए, उसको लिए संकल्प लेगी और आगे बढ़ेगी।
मुख्यमंत्री अरविंद Kejriwal के शपथ ग्रहण समारोह की तरह यहाँ जोरों पर है। इस वक्त हम मौजूद हैं रामलीला मैदान में। मैं आपको तस्वीरें दिखाना चाहूँगा कि ये जो रामलीला मैदान है, लगभग एक लाख लोगों की कैपेसिटी इस रामलीला मैदान की है। जब मुख्यमंत्री अरविंद Kejriwal सोलह फरवरी को शपथ लेंगे तो लगभग लगभग पचास हजार के आसपास यहाँ पर कुर्सियों की व्यवस्था जो है वो लोगों के बैठने के लिए यहाँ पर की गई है।
arvind kejriwal सियासत में एक नया मॉडल लेकर आए हैं। सरकारी कार्यक्रम को कैसे इवेंट में तब्दील किया जाता है, इसका हुनर उन्हें बखूबी मालूम है। रामलीला ग्राउंड में शपथ भी उसी हुनर का एक हिस्सा है। सोलह फरवरी को Kejriwal शपथ तो दिल्ली के रामलीला ग्राउंड में लेंगे, लेकिन इसकी धमक पूरे देश में पहुंचे, इसका पूरा बंदोबस्त आम आदमी पार्टी ने कर रखा है। सुशांत मेहरा के साथ अशोक सिंघल, दिल्ली, Aaj Tak.
arvind kejriwal जब रविवार को शपथ लेंगे तो सरकार जरूर नहीं होगी, लेकिन साथ ही पुराने होंगे। जी हां, कैबिनेट मंत्री के तौर पर जो साथी शपथ लेंगे अरविंद Kejriwal के साथ, वो वही पुराने मंत्री होंगे जो पिछली सरकार में भी थे। एक तरफ वो तो खुश है जिनकी कुर्सी बच गई, लेकिन कई ऐसे विधायक होंगे जिन्हें उम्मीदें थी, उनके हाथ मायूसी लगी।
arvind kejriwal के साथ उनके कैबिनेट में कौन कौन से मंत्री शामिल होंगे, इस रहस्य से भी पर्दा उठ गया है। Aaj Tak ने आपको कल जो खबर दी थी वही होने जा रहा है। Kejriwal कैबिनेट में वही मंत्री होंगे जो पिछली सरकार में थे।
पिछले दो शपथ ग्रहण समारोह आप देखिए, पूरी दिल्ली की जनता ramlila maidan में आई थी अपने बेटे Kejriwal जी को आशीर्वाद देने के लिए, और इस बार भी एक इतनी बड़ी जीत दिल्ली की महान जनता ने दी है, तो उनका आशीर्वाद चाहिए, उनका प्रेम, उनका स्नेह, पांच साल और अच्छे ढंग से Kejriwal जी काम कर सकें, इसके लिए बहुत जरूरी है। और इसलिए हम लोगों की यही कोशिश रहेगी और यही अपील भी रहेगी कि ज्यादा से ज्यादा लोग पहुंचे सोलह तारीख को।
इससे पहले अटकलें चल रही थीं कि Kejriwal मंत्रिमंडल में कुछ नए सदस्य हो सकते हैं। राघव चड्ढा, अमानतुल्लाह खान और आतिशी के नाम दावेदारों के रूप में उभर कर सामने आ रहे थे।
सवाल यह भी था कि अगर इनमें से कोई आया तो किसकी मंत्री वाली कुर्सी जाएगी, लेकिन अब इन अटकलों पर विराम लग गया है। इस फैसले से Kejriwal कैबिनेट में मंत्रियों ने राहत की सांस ली है। Kejriwal कैबिनेट में शामिल राजेंद्र पाल गौतम ने तो अभी से अगले पांच साल की प्लानिंग शुरू कर दी है।
हम धन्यवाद करेंगे, उन्होंने हमारे काम पे और हमारे ऊपर भरोसा किया। रही बात काम की, तो जो सुधार की शुरुआत हमने पिछले पाँच साल में शुरू की है और जिस तरह हेल्थ के क्षेत्र में, एजुकेशन के क्षेत्र में और इसके साथ साथ जो यूथ के लिए जो नई नई तरह की जो पॉलिसीज सरकार ने बनाई हैं उसको और तेज़ गति से आगे लेके जाएंगे। और साथ साथ पोल्यूशन Delhi में कैसे कम हो, दिल्ली रहने लायक सेफ और स्वच्छ कैसे बने, और कैसे ग्रीन एरिया यहाँ पे बढ़े, कैसे यमुना इस लायक बने कि उसमें हम डुबकी लगा सकें, उस क्षेत्र में हमें काम करना है।
Delhi के अंदर जो पाँच साल में सरकार ने काम किया वो सबसे बड़ा जो श्रेय है सरकार के काम को है, दूसरा जनता की मोहब्बत को है। जनता ने नफरत की राजनीति को नकार करके मोहब्बत की राजनीति को, सच्ची देशभक्ति को, सकारात्मक राष्ट्रवाद को सपोर्ट किया है। ये सकारात्मक राष्ट्रवाद की जीत है जिसमें देश के लिए काम करना सर्वोपरि है।
दो हज़ार पंद्रह में arvind kejriwal ने मुख्यमंत्री पद के अलावा कोई और मंत्रालय अपने पास नहीं रखा था। सबसे अहम मंत्रालय उनके डिप्टी मनीष सिसोदिया के पास थे। सत्येंद्र जैन, राजेंद्र पाल गौतम, इमरान हुसैन को भी महत्वपूर्ण मंत्रालयों की जिम्मेदारी सौंपी गई थी और अब कैबिनेट की यही टीम नए सरकार में भी मोर्चा संभालेगी। सुशांत मेहरा, Delhi, Aaj Tak.
आम आदमी पार्टी को जबरदस्त कामयाबी मिली है, शायद उम्मीद से भी ज्यादा। बासठ विधायक हैं उनके, कई तो ऐसे हैं जिन्हें पहली बार कामयाबी मिली है। बात की है आम आदमी पार्टी के दस विधायकों से हमारी सहयोगी मीनाक्षी और आशुतोष मिश्रा ने।
Delhi के विजेता इस वक्त हमारे साथ हैं, क्योंकि जिस तरह से एक बार फिर से प्रचंड बहुमत के साथ आम आदमी पार्टी ने वापसी की है Delhi में, उसे लेकर क्या प्लान था, शपथ ग्रहण में क्या होने वाला है और अगले पांच साल को लेकर जो जिम्मेदारी विधायकों की है, दस विधायक इस वक्त आम आदमी पार्टी के हमारे साथ मौजूद हैं। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है, बहुत बहुत बधाई आप सभी को। सौरभ भारद्वाज जी, आपसे हम शुरुआत करेंगे। arvind kejriwal जिस तरह से, जिसका जिक्र भी मैंने किया कि कैसे वो एक ऐसा चेहरा बनकर उभरे हैं जिन्होंने राजनीति की चाल को बदल दिया, जीत कैसे हासिल की जाती है उसके सारे गणित को जो है उन्होंने बदल दिया, एक तरह से एक नई परिपाटी उन्होंने तय कर दी। जीत ये arvind kejriwal के नाम की है या आपके काम की है?
आ, मुझे लगता है कि arvind kejriwal जी का नाम जो है हमारे काम का पर्यायवाची है, तो ये दोनों की जीत है।
तो सौरभ भारद्वाज, अब सीधा सवाल ये बताइए कि दो हज़ार उन्नीस के चुनाव तक सीधे सीधे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर हमला, लेकिन उसके तुरंत बाद से, या यूं कहूं कि शायद नगर निगम चुनाव दो हज़ार सत्रह के बाद से ही arvind kejriwal की रणनीति कैसे बदली? राघव चड्ढा, ये जवाब मैं आपसे चाहूंगा।
देखिए, अब चुनाव समाप्त हो गया है। चुनाव समाप्त हो गया है तो जितना झगड़ा, गाली गलौच और डर्टी कैंपेन जो भारतीय जनता पार्टी ने हमारे खिलाफ चलाया था वो भी समाप्त हो जाना चाहिए और सबको मिलकर काम करना चाहिए। जहां तक आप हमारी change in stand, change in position की बात कर रहे हैं, हम लोग सदैव से ये कहते आए हैं कि हमें किसी व्यक्ति विशेष से किसी प्रकार की कोई परेशानी, नफरत, झगड़ा नहीं है। हमें काम करने दिया जाए, हम साथ मिलकर काम करना चाहते हैं।
हनुमान जी का कितना बड़ा रोल था जीत में?
आ, नहीं देखिए, आप पूरी क्रोनोलॉजी को देखेंगे, किसी चैनल पे गए, उनसे पूछा गया कि आप हनुमान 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 मैं बता रहा हूँ, हनुमान चालीसा आपको आता है, उन्हें पढ़ के सुना दिया। उसके बाद धर्म का, जिनके लिए धर्म धंधा है, उन पे भी सवाल करने लगे, यहाँ तक कह दिया कि जिस मंदिर में जिस मूर्ति की पूजा वो शुद्ध हो गया। तो मेरा ये कहना है कि हम सब, हमारे लिए धर्म आस्था का विषय है और इसको दिखाने की जरूरत नहीं है।
यहाँ तो हनुमान का जिक्र हो गया, लेकिन जिन इलाकों से आप आते हैं उस पर नजर रखते हुए करंट वरंट की भी बात हुई थी, तो करंट लगा, कैसा करंट लगा?
ये तो आप भी जानते हैं और वो लोग भी जानते हैं कि जो शाहीन बाग में करंट लगाने की बात कर रहे हैं, ऐसा बटन दबाओ कि करंट लगे, वो तार कहीं बीच में शॉर्ट हो गया और करंट वो खुद ही झटके खा रहे हैं, मुझे ऐसा लगा।
खैर, आप जिक्र कर रहे हैं कि आपने कैसे बीजेपी को मात दी, लेकिन वो इस बात से भी खुश है कि छह फीसदी वोट शेयर बीजेपी का Delhi में बढ़ा है और विधायकों की संख्या जो है बढ़ गई है। राखी बिरला यहाँ पर मौजूद हैं, डिप्टी स्पीकर की भी कुर्सी संभाली है। ऐसा लग रहा है कि शायद अब मार्शल्स की जरूरत नहीं पड़ेगी विधानसभा में, नंबर तो कुछ ज्यादा है।
सबको जितना समयबद्ध तरीके से समय दिया जाना चाहिए सबको उतना समय दिया, लेकिन अगर विधानसभा के जो रूल एंड रेगुलेशंस हैं अगर उसको कोई नहीं मानता है तो फिर मजबूरन उनका प्रयोग करना पड़ता है। और रही आने वाले समय की बात, अगर आप समय सीमा के अंतर्गत जो भी वहाँ की प्रक्रिया है उसको जो है फॉलो करते हुए अपनी बात को रखेंगे, अपने क्षेत्र की समस्या को रखेंगे, तो मुझे लगता है मार्शल की जरूरत नहीं पड़ेगी।
दिलीप जी, आपसे मैं सवाल पूछना चाहूंगी आपके पैन इंडिया प्लान को लेकर, क्योंकि एक तरफ हम ये देख रहे हैं कि शपथ ग्रहण को लेकर जो मंच है, कोशिश ये दिखाई दे रही है कि वो मंच मोदी विरोध का नहीं दिखना चाहिए, किसी और को न्योता नहीं है। लेकिन दूसरी तरफ संजय सिंह जो आज बात कह रहे थे, Delhi के बाद अब बाकी किले फतेह करने की भी तैयारी है।
देखिए, सबसे पहले समझना पड़ेगा कि Delhi में जीत किसकी हुई है। Delhi में एक नए किस्म की सियासत की शुरुआत हुई, जहां हमारी पार्टी का मुखिया, Delhi का चहेता मुख्यमंत्री सामने आके सीना चौड़ा करके डंके की चोट पे कहता है कि Delhi वालों अगर आपके लिए काम किया हो तो वोट करना। तो ये काम की राजनीति की अगर जीत हुई Delhi में, तो क्यों ना ऐसा हो कि देश के बाकी जो प्रदेश हैं वहां भी इस तरह की शुरुआत हो, क्योंकि इस तरह की शुरुआत में, इस तरह की सियासत में आखिर में फायदा जनता का होता है।
शपथ ग्रहण का न्योता प्रधानमंत्री मोदी को जा रहा है नहीं जा रहा, अमित शाह को जा रहा है या नहीं जा रहा, या फिर चुनाव की कोई तलखी अभी भी दिल में है?
नहीं, मुझे नहीं लगता कि लोकतांत्रिक प्रक्रिया में कहीं तल्खी की गुंजाइश है।
तो दस नए विधायक और आपने इन सब की राय सुनी, उन्होंने पार्टी की जीत की वजह भी बताई। बड़ी खबर हमने बुलेटिन की शुरुआत में आपको बताई, जहां अमित शाह कह रहे हैं कि हेट स्पीच यानी नफरत वाले भाषण की वजह से हम हारे। ये दोनों तस्वीरें आपके सामने। एक ब्रेक के लिए हम रुक रहे हैं, लेकिन ब्रेक के उस पार आपको दिखाएंगे अलग अलग राज्यों के मुख्यमंत्रियों में क्यों छा गई है Kejriwal की जीत से दीवानगी। देखते रहिए Aaj Tak.
और अब Kejriwal का विकास मॉडल देश भर में सुपरहिट हो रहा है। Delhi में Kejriwal की हैट्रिक के बाद अब पूरे देश के लिए Kejriwal मॉडल की चर्चा शुरू हो गई है। दो हज़ार इक्कीस तक देश के छह और राज्यों में चुनाव होने हैं और इनमें से तीन राज्यों बिहार, पश्चिम बंगाल और असम में बीजेपी सत्ता की रेस में है। लेकिन दिल्ली जीत के बाद जोश में आने वाली आम आदमी पार्टी भी कह रही है कि Kejriwal मॉडल दिल्ली तक सिमटने वाला नहीं है।
मुझे लगता है कि यही सही मॉडल है। आज मुझे खुशी है इस बात की कि महाराष्ट्र की सरकार कह रही है कि सौ यूनिट बिजली वो भी फ्री देंगे। आज मुझे खुशी इस बात की कि झारखंड की सरकार कह रही है कि हम दिल्ली का एजुकेशन मॉडल एडॉप्ट करेंगे। इस बात की प्रसन्नता है कि तेलंगाना के मुख्यमंत्री, वहां की सरकार ये कहती है कि भाई हम मोहल्ला क्लिनिक का मॉडल अपनाएंगे। ये बहुत बड़ी बात है, ये देश की राजनीति में नई शुरुआत है और राष्ट्र निर्माण जिसका जिक्र आप कर रहे थे, यही तो राष्ट्र निर्माण है।
Kejriwal ने अपने काम पर चुनाव लड़ा और सत्तर में से बासठ सीटें जीती हैं। ऐसे में हर कोई यही कह रहा है कि आप जैसा कोई मेरी जिंदगी में आए तो बात बन जाए। प्रधानमंत्री मोदी ने दिल्ली चुनाव में कहा था, ये संयोग है या प्रयोग?
क्या ये प्रदर्शन सिर्फ एक संयोग है? जी नहीं, ये संयोग नहीं, ये एक प्रयोग है।
तो इसका जवाब Kejriwal यही कहकर दे रहे हैं कि ये विकास का प्रयोग है और इसी प्रयोग से उन्होंने दिल्ली में जीत की हैट्रिक लगाई है।
दिल्ली के लोगों ने संदेश दे दिया, वोट उसी को जो चौबीस घंटे बिजली देगा, वोट उसी को जो सस्ती बिजली देगा, घर घर को पानी देगा, हमारे मोहल्ले में सड़क बनवाएगा। दोस्तों, ये एक नई किस्म की राजनीति है।
दिल्ली की सत्ता संभालते ही Kejriwal ने देश के दूसरे राज्यों को न सिर्फ मूल मंत्र दिया, बल्कि उनमें जनता की अपेक्षाओं पर खरा उतरने की खलबली भी मचा दी है। आपने Kejriwal मॉडल से अन्य राज्यों के कांग्रेसी, भाजपाई और अन्य दलों के मुख्यमंत्रियों की न केवल नींद उड़ा दी है, बल्कि इस मॉडल को अपनाने का दबाव भी बना दिया है। दिल्ली की तर्ज पर पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने पचहत्तर यूनिट बिजली फ्री देने का निर्णय लिया है।
তো আমি মনে করি তিন মাসে যারা পঁচাত্তর পার্সেন্ট ইউনিট ব্যবহার করেন, পঁচাত্তর ইউনিট, তাদেরটা আমরা পুরো ফ্রি করে দেবো।
तो वह जो दो सौ यूनिट दे रहा है पब्लिक को फ्री में, तो यहाँ तो पचहत्तर यूनिट बहुत फर्क हो रहा है। यह भी देना चाहिए आम पब्लिक के लिए, तो पब्लिक को सुविधा होगा।
सिर्फ पश्चिम बंगाल ही नहीं बल्कि महाराष्ट्र भी Kejriwal के नक्शे कदम पर चलने की तैयारियों में जुट गया है। महाराष्ट्र सरकार भी सौ यूनिट तक फ्री बिजली देने की योजना पर काम कर रही है।
यह सौ यूनिट तक बिजली का विषय हमारे ऊर्जा मंत्री नितिन राउत जी ने आगे लाया है और वो कह रहे हैं कि वो उसका प्रस्ताव वो लाएंगे। जब प्रस्ताव आएगा उसके ऊपर चर्चा होगी।
महाराष्ट्र में सौ यूनिट बिजली फ्री देने का प्रस्ताव, पश्चिम बंगाल में तीन महीने में पचहत्तर यूनिट बिजली फ्री, मध्य प्रदेश में सौ रुपए में सौ यूनिट बिजली, झारखंड में सौ यूनिट बिजली मुफ्त देने के प्रस्ताव, राजस्थान में गली मोहल्ले में जनता क्लिनिक। जबकि Kejriwal मॉडल पर मध्य प्रदेश की कमलनाथ सरकार भी बड़ी स्कीम ला रही है। Kejriwal की फरिश्ते दिल्ली स्कीम की तर्ज पर कमलनाथ सरकार भी दुर्घटना में घायल मरीज का इलाज प्राइवेट अस्पताल में निःशुल्क कराने की योजना शुरू करने जा रही है। कमलनाथ सरकार इसके अलावा Kejriwal की मोहल्ला क्लिनिक के तर्ज पर संजीवनी क्लिनिक मध्य प्रदेश में शुरू करने का ऐलान पहले ही नवंबर में कर चुकी है। Aaj Tak ब्यूरो।
तो क्या मोदी पर वार के लिए विपक्ष को मिल गया है नया हथियार? क्या अब ये नया हथियार आजमाएंगे दीदी पवार? ये हम आपको इसलिए कह रहे हैं क्योंकि ये विकास का फॉर्मूला ही चलेगा, ये दिल्ली के चुनावों ने लगभग सामने रख दिया है। अब इसी फॉर्मूले पर तमाम पार्टियां विकास, फ्री बिजली और क्या क्या मुफ्त, देखिए।
एक नई किस्म की राजनीति की आज शुरुआत हो रही है। ये देश के लिए बहुत शुभ चीज है, ये देश के लिए बहुत शुभ संदेश है और यही राजनीति हमारे देश को इक्कीसवीं सदी में ले जा सकती है।
Kejriwal की इस राजनीति के मायने क्या हैं, जिस राजनीति से तीसरी दफा Kejriwal सत्ता की सीढ़ी पर चढ़े हैं? अब आम आदमी पार्टी उसी राजनीति से पार्टी का विस्तार करना चाहती है।
जब हमारा दो हज़ार तेरह का रिजल्ट आया था तब भी हमने मेंबरशिप चलाई थी, पंद्रह के बाद भी मेंबरशिप चलाई थी। जब एक पार्टी चुनाव जीतती है तो उसके लिए वो बेहतर मौका होता है अपने संगठन, अपने पार्टी के विस्तार का।
अरविंद Kejriwal या आम आदमी पार्टी अपना ये मॉडल देश भर में खुद लेके जाएगी, बताएगी कि इस मॉडल को आप लागू कीजिए।
निश्चित रूप से हम लोग जहां भी पार्टी संगठन है, हम हर जगह यही चर्चा करेंगे कि राजनीति यही होनी चाहिए, बिजली, पानी, चिकित्सा, शिक्षा।
दिल्ली जीतकर सिर्फ Kejriwal का हौसला ही बुलंद नहीं हुआ है, बल्कि Kejriwal के विकास मॉडल की धार का असर आगे भी हो रहा है।
Delhi में तो ऐसी हार मिली है कि जो करंट ई वी एम का शाहीन बाग तक पहुंचना था, वो शाहीन बाग का करंट होम मिनिस्टर तक पहुंच गया। और मैं समझता हूं कि अगले चुनाव जो बिहार में होने वाला है दिसंबर में, वहां भी ऐसा ही करंट होम मिनिस्टर तक पहुंचेगा।
देखिए, हमारे विरोधियों को बयान देने के मौके हैं, लेकिन अगला चुनाव बिहार और बंगाल में है। बिहार में हम नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में लोजपा और जदयू बी जे पी मिलकर लड़ेगी और हम बिहार में दो सौ से ज़्यादा सीट जीतेंगे।
दिल्ली के बाद अब बिहार में चुनाव होना है, लिहाजा आर जे डी को भी Kejriwal की जीत से उम्मीद की नई किरण दिखाई दे रही है।
नीति आयोग में बिहार सबसे फिसड्डी, लॉ एंड ऑर्डर में, अपराध में अव्वल नंबर पर बिहार। बिहार को ना विशेष राज्य का दर्जा ना विशेष पैकेज। तो बिहार की जनता तो देख रही है डबल इंजन का क्या मतलब रहा।
जनता ने देखा लोकसभा चुनाव में चालीस सीट में उनचालीस पर विजयी हुए हैं, तो आने वाले विधानसभा चुनाव में दो तिहाई बहुमत से बिहार में सरकार एन डी ए बनेगी।
इतना तो पक्का है, Kejriwal ने दिल्ली जीतकर देश में विकास की राजनीति फिर से शुरू करवा दी है। ममता बनर्जी से लेकर अखिलेश यादव तक जिसे देखो वही विकास की माला जप रहा है।
মহারাষ্ট্রে নির্বাচন হয়েছে, হেরেছে। ঝাড়খণ্ডে নির্বাচন হয়েছে, হেরেছে। দিল্লিতে নির্বাচন হয়েছে, হেরেছে। যত জায়গায় নির্বাচন হয়েছে সব জায়গায় ধপাস ধুম।
arvind kejriwal जी को बधाई दूंगा, उनके विकास को बधाई दूंगा, उनके काम को बधाई दूंगा और सबसे ज्यादा धन्यवाद दूंगा दिल्ली की जनता, जिन्होंने विनाश की राजनीति को नकार दिया।
Kejriwal देश में विपक्ष के रोल मॉडल तो बन गए हैं, लेकिन क्या Kejriwal आगे चलकर मोदी को हराने के लिए विपक्षी कुनबे की अगुवाई करेंगे? Aaj Tak ब्यूरो।
हम रुक रहे हैं एक ब्रेक के लिए, लेकिन ब्रेक के उस पार आपको दिखाएंगे सुप्रीम कोर्ट का ऑपरेशन क्लीन। इसी दिल्ली चुनाव से जुड़ी हुई खबर है, देखिएगा, देखते रहिए स्पेशल रिपोर्ट। विरोधियों को मोदी की काट मिली या नहीं ये तो आपने इस रिपोर्ट में देख लिया, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने ऐसे नेताओं को काटने की तैयारी कर ली है जिनकी आपराधिक छवि है। बताते हैं कैसे। सुप्रीम कोर्ट ने बहत्तर घंटे का डेडलाइन दिया है। ये तमाम पार्टियों से कहा है कि अगर आपराधिक छवि वाले लोगों को आप शामिल करते हैं तो उनकी पूरी जानकारी दीजिए, वेबसाइट पर, सोशल मीडिया पर, हर जगह पर।
Delhi में अरविंद Kejriwal की पार्टी से बासठ विधायक जीते हैं। आम आदमी पार्टी महाजीत का जश्न मना रही है, लेकिन इसी बीच सुप्रीम कोर्ट ने एक निर्देश जारी कर दिया है। निर्देश ये कि देश की तमाम राजनीतिक पार्टियां अपने उम्मीदवारों का क्रिमिनल रिकॉर्ड साझा करें। राजनीति को अपराधियों के चंगुल से मुक्त कराने की दिशा में सुप्रीम कोर्ट ने गुरुवार को एक अहम आदेश देते हुए राजनीतिक दलों से कहा कि वो चुनाव मैदान में उतरने वाले प्रत्याशियों का क्रिमिनल रिकॉर्ड को जनता के सामने रखें। बी जे पी नेता और सुप्रीम कोर्ट के वकील अश्विनी उपाध्याय की ओर से दायर अवमानना याचिका पर सुनवाई करते हुए कोर्ट ने राजनीतिक दलों से कहा है कि वो अपने प्रत्याशियों के आपराधिक रिकॉर्ड को अखबारों, वेबसाइट्स और सोशल साइट्स पर प्रकाशित करें।
सभी पॉलिटिकल पार्टी को अड़तालीस घंटे के अंदर अपने फेसबुक पर डालना पड़ेगा, ट्विटर पर डालना पड़ेगा, वेबसाइट पर डालना पड़ेगा, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया में देना पड़ेगा, इलेक्शन कमीशन को बताना पड़ेगा। और कोई पॉलिटिकल पार्टी ऐसा नहीं करता है तो उसके खिलाफ कंटेम्प्ट चलेगा, यानी उसका अध्यक्ष सुप्रीम कोर्ट में कंटेम्प्ट फेस करेगा। ये एक बहुत ही लैंडमार्क है, इसलिए मैं आशा करता हूं कि अब राजनीतिक अपराधीकरण कम होगा।
ए डी आर के मुताबिक इस दफा Kejriwal की पार्टी ने छत्तीस दागी उम्मीदवारों को टिकट दिए थे, लेकिन अकेले Kejriwal की पार्टी ऐसी नहीं है, बल्कि मौजूदा आंकड़े के अनुसार संसद में तैंतालीस फीसदी सांसदों पर आपराधिक मामले हैं। सुप्रीम कोर्ट ने यह भी सवाल किया है कि राजनीतिक पार्टियों की ऐसी क्या मजबूरी रहती है कि वो क्रिमिनल बैकग्राउंड वालों को टिकट देती है। कोर्ट ने इस पर बहत्तर घंटे में जवाब देने को कहा है और यह भी कहा है कि अगर राजनीतिक दल कोर्ट की व्यवस्था का पालन करने में असफल रहते हैं तो चुनाव आयोग इसे शीर्ष अदालत के संज्ञान में लाएगा। संजय शर्मा, दिल्ली, Aaj Tak.
इसी के साथ स्पेशल रिपोर्ट में इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए Aaj Tak. नमस्कार, मैं हूं anjana om kashyap. हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए Aaj Tak और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।